नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। बिहार में चुनावी चौसर बिछने के साथ ही अब चुनावी बिगुल भी फूका जा चुका है। सभी पार्टियां पूरे दमखम के साथ चुनाव में उतरने के लिए अपनी रणनीतियों पर काम करना तेज कर चुकी हैं। इसी बीच शह और मात का खेल भी शुरू कर दिया गया है। बात करें महागठबंधन की या फिर एनडीए की, तो दोनों में सीट शेयरिंग को लेकर मामला पेचीदा होते जा रहा है और अब तक अटकलें बरकरार है। लेकिन इसी बीच महागठबंधन में तेजस्वी यादव महागठबंधन के घटक दल रालोसपा को Out कर चुके हैं। जी हां, तेजस्वी यादव ने Upendra Kushwaha को Out कर दिया है। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, आपको बताते हैं। महागठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर चल रही रस्साकशी के बीच तेजस्वी यादव ने Upendra Kushwaha का पत्ता साफ कर दिया। तेजस्वी यादव ने महागठबंधन से रालोसपा को Out करने का संकेत दे दिया है। कुशवाहा तेजस्वी यादव के खिलाफ जाकर राजद पर एक तरफा फैसला लेने का आरोप लगा रहे थे। कुशवाहा सीएम फेस और सम्मानजनक सीट को लेकर बार-बार तेजस्वी पर हमलावर नजर आ रहे थे। इसको लेकर कुशवाहा ने पार्टी की मीटिंग बुलाकर महागठबंधन में रहने या फिर ना रहने का फैसला लेने के लिए अपने नेताओं से बात भी की थी। लेकिन कुशवाहा कोई भी फैसला लेते इससे पहले तेजस्वी ने कुशवाहा को महागठबंधन से बाहर जाने का रास्ता दिखा दिया। तेजस्वी ने साफ तौर पे कह दिया कि राजद का गठबंधन कांग्रेस और वाम दलों के साथ है। तेजस्वी ने रालोसपा का नाम नहीं लेकर ये क्लियर कर दिया कि तेजस्वी को अब कुशवाहा की जरूरत नहीं है। अब सवाल ये है कि ऐसे में रालोसपा चीफ Upendra Kushwaha क्या करेंगे? सियासी हलकों में ये चर्चा काफी तेज है कि Upendra Kushwaha लगातार बीजेपी और जेडीयू नेताओं के संपर्क में है, लेकिन सियासी चर्चा पर मुहर कब लगती है और कुशवाहा अपने पत्ते कब खोलते हैं, ये बात देखने वाली होगी। लेकिन तेजस्वी ने कुशवाहा को लेकर ये बातें स्पष्ट कर दी है कि जिसे जहां भी जाना है वो जा सकता है। तेजस्वी यादव राजद के खिलाफ कोई भी अपमानजनक टिप्पणी कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। तेजस्वी यादव की इन बातों से साफ तौर पर यह नजर आ रहा है कि अब तेजस्वी यादव ने कुशवाहा को Out कर दिया है और इसके संकेत भी दे दिए। तेजस्वी ने बताने की कोशिश की है कि अब महागठबंधन में कुशवाहा की कोई भी जरूरत नहीं है, वो जहां जाना चाहते हैं जा सकते हैं। सिर्फ दो मेन पार्टियां कांग्रेस और राजद महागठबंधन को लीड कर रही है। तो जिस तरीके से तेजस्वी यादव ने कुशवाहा को लेकर बयान दिया, उसके बाद से यही लग रहा है कि कुशवाहा की मुश्किलें तो बढ़ेंगी, लेकिन तेजस्वी यादव ने ये स्पष्ट करने की कोशिश की कि कुशवाहा महागठबंधन से Out हो चुके हैं। देखना दिलचस्प होगा कि Upendra Kushwaha की आगे की रणनीति क्या होती है। जिस तरीके से चर्चा का विषय बना है कि कुशवाहा को ऑफर भी मिल रहे हैं, ऐसे में क्या कुशवाहा बीजेपी के ऑफर को स्वीकार करते हैं, जेडीयू की तरफ से जो ऑफर आ रहे हैं उसे मानते हैं या फिर कोई और रणनीति बनाते हैं। फिलहाल शहमात के इस खेल को आगे देखना और भी दिलचस्प होगा। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4Nation. नमस्कार।